शासन के निर्देश पर जन्पद में 139 केंद्रों पर गेहों की खरीद प्रक्रिया शुरू हो गई है जिसके संबंध में अपर जिलाधिकारी वित वराजस्व राजेश कुमार सिंग ने बताया कि जन्पद में सभी गेहों क्रे केंद्रों को सक्रिय कर दिया गया है गेहों खरीद केंद्रों पर काटें, बोरे की विवस्था के साथ ही किसानों को बैठने और सुद्ध पेजल की भी विवस्था की गई है इसके अलावा कोरोना प्रोटोकॉल का भी ध्यान दिया जा रहा है एडियम फाइनेंस राजेश कुमार सिंग ने बताया शासन के निर्देश सांसार पती कुंटल 1,975 रुपए से गेहों की खरीदारी की जा रही है और गेहों का मूले भुकतान किसानों के खाते में सीधे कर दिया जा रहा है उन्होंने कहा कि इस बार सासन के निर्देश से गाउं की किसानों का विवरण संबंधित क्रे केंद्र से जोड़ दिया गया है उन्होंने किसानों से कहा कि गेहों बेचने से पहले अपने केंद्र का जाच कर ले और वहीं ले जाकर गेहों की बिक्री करें इस संबन में गुरकपूर न्यूस से बात करते हुए एटियम फाइनेंस राजीस कुमार सिंग ने कहा चुमार का दिन है सभी केंदर खुले रहेंगे किसानों से मेरा अन्रोध है कि शाब सुत्रागीहूं लेकर जाएं और विक्र रहें इस बार 975 रुपै का रेट है किसानों को ये पैसा सीधे उनके खाते में जाएगा गिहूं की quality चेक की जाएगी और गिहूं में कोई और अन्य या कोई अन्य प्रकार का जो भी जाती तत्व होगा उसकी मात्राइद जादा होगी तो वो रिजिक्ट हो जाएगा अतक कि तानोस अन्रोध है कि वो सभी किसान भाई साफ सुतरा और अच्छा गिहूं ले करके जा कोईड-19 प्रोटोकाल का पालन करना होगा जिससे वो स्वस्थर है